यहाँ इस वीडियो में बात की जाएगी कि बच्चा चिपकने के बाद आपके शरीर के कौन से हिस्से में ज़्यादा तेज़ दर्द होता है। तो उसका आंसर है आपके पेट के हिस्से में ज़्यादा तेज़ दर्द होता है। पेट के कौन से हिस्से में, नाभि के किस हिस्से में, नाभि के किस एरिए में। इस वीडियो को अगर आपने देख लिया तो पूरी कंफर्मेशन आपको हो जाएगी कि आपका जो बच्चा है वो चिपक चुका है। और साथ ही साथ ये जो लक्षण है आपके पीरियड डेट मिस होने के पहले ही अपीयर होता है। तो सो गाइस, जितनी भी महिलाएं हैं जो इंतज़ार कर रही हैं कंसीव करने की, वो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। क्या पता कहीं आपका बच्चा जो है वो कंसीव हो चुका और आपको अब तक नहीं पता है, क्योंकि ये सीक्रेट और ये टॉप सीक्रेट लक्षण शायद अब तक आपको नहीं मालूम हुआ है। तो चलिए गाइस, इस वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप देख रहे हैं SAHELI CLUB। अगर पहली बार आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। तो यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल बदलाव की बात करते हैं। जब भी आप ट्राई करती हैं, डेवलप करती हैं, उस समय में क्या होता है, उसके बाद जो आपका एग है वो फर्टिलाइज होता है। और एग जब भी फर्टिलाइज होता है वो फैलोपियन ट्यूब के रास्ते आते हुए आपके हस्बैंड का जो भी सेल है उससे फर्टिलाइज हो जाता है। उसके बाद वो आकर आपके यूट्रस की वाल से आकर चिपक जाता है। तो ये होता है बच्चे का चिपकना, जो कि इस तस्वीर के थ्रू आप समझ सकते हैं। किसी यूट्रस के अंदर बेबी है तो यहाँ बच्चा जो है यूट्रस का जो लाइने होता है उस लाइने से चिपक चुका है। तो ये होता है चिपकने का प्रोसेस, और ये आपको पीरियड मिस होने के पहले ही हो चुका होता है। अब है कि ये तेज़ दर्द कहाँ होगा? ये तेज़ दर्द आपके नाभि के पास होता है। नाभि के या तो लेफ्ट में हो सकता है या नाभि के राइट में हो सकता है, क्योंकि जैसे कि इस तस्वीर के थ्रू आप समझ सकते हैं कि आपकी दो ओवरी जो है, सभी महिलाओं के यूट्रस में दो ओवरी होती है, तो दोनों ओवरी में ये ओवरी अल्टरनेट वर्क करती है। अगर इस महीने आपने लेफ्ट ओवरी से एग रिलीज किया है तो इसका मतलब कि लेफ्ट ओवरी से आप कंसीव करने वाली हैं, तो नाभि के नीचे लेफ्ट साइड में दर्द होगा। अगर आपने राइट ओवरी से एग रिलीज किया है, इसका मतलब है कि इस महीने आप राइट ओवरी से कंसीव करने वाली हैं, तो इस केस में आपको नाभि के नीचे राइट साइड में दर्द होगा। जो दर्द होगा वो बहुत तेज़ नहीं होगा, वो हल्की सी क्रैम्पिंग होगी। कई बार ये क्रैम्पिंग जो है वो तभी समझ आती है जब आप अपने हाथों से इस तरीके से प्रेस करते हो, इस हिस्से को इस तरीके से दबाते हो। साथ ही साथ इस क्रैम्पिंग के आते के साथ आपको एक ब्लीडिंग सी हो सकती है, जो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होता है, और इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग आने के बाद श्योर हो जाती है आपकी प्रेगनेंसी। अब थोड़ी सी सावधानी भी मैं इसी वीडियो के अंदर बता दूं। सावधानी ये आपको करनी होगी कि ज़्यादा सीढ़ियाँ नहीं चढ़ना है, भारी सामान आपको नहीं उठाना है, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखें। अपने बालों को नहीं धोना होता है इम्प्लांटेशन के समय में और जब भी बच्चा चिपकता है। तो तेज़ दर्द की समस्या जो है वो नाभि के लेफ्ट या राइट में होगी। अगर नाभि के डायरेक्ट नीचे में हो रही है तो आपको पीरियड्स आने वाले हैं। इस केस में आपका बच्चा नहीं चिपका हुआ है। आई थिंक इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को विद साइंटिफिक रीजन से और क्लियरली बता दिया। अभी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे आप कमेंट कर सकती हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।